Hello everyone, स्वाकत आप सभी का Teaching Goals Case Learning Platform पर आज मोर्निंग में मैंने एक वीडियो आपके साथ शेयर करे थी जिसमें कहा था कि TGT का एक्स्पिरियंस का केस है जिसे डिसमिस किया गया है इसी के ही कंटिनिवेंस में एक वीडियो मैं आपके लिए और लेकर के आई हूँ उस वीडियो में मैंने आपको वो जो वीडियो मैंने उसे प्राइवेट कर दिया है ज्यादा लोगों तक वो नहीं गई थी लेकिन उसका जो रीजन है मैंने टेलिग्राम पर भी शेयर कर दिया था और आपके साथ community में भी YouTube पर भी post कर दिया था तो इस वीडियो में मैं आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करूँ कि एक case क्या है हुआ क्या है और आखिर में सारी चीज़े आपके साथ इस वीडियो में discuss करूँगे तो वुपेंदर शर्मा यहाँ पर petitioner है जो कि state of हर्याने रदर्स के साथ यह case आपका चला था और यह जो case है वो आपका जो private school से जिनका experience है उनमें से ही किसी एक नहीं हाँ पर एक petition डाली थी और किस close के against close 7 और close 12 सब close 5 के against में जो मैंने आपके साथ पिछली वीडियो में बताया था उस पे बात नहीं करते हैं तो जो 7 है वो यह कहता है वो आपको actual बताता है 7 जो है कि कि किन को यहाँ पर आपकी जो certificate को कैसी होनी चाहिए और आपको कहां से उसे sign कराना है यह बात करता है 7 जिसमें इन्होंने यह बता certificate जो है आपका सब चीज मेंशन होनी चाहिए है और चीज आपको ensure करनी है कि आपका यह जो है वो counter sign हो by the district education officer या फिर district elementary education officer यह आपका close 7 बोलता है और जो close 12, sub close 5 है वो आपको यह बताता है कि आपका experience है वो 6 महीने से कमका नहीं होना चाहिए उसके बाद जो है आपको numbering बिल आपको मिलेगा para 4 में लिखा हुआ ठीक है para 4 में जब आप देखेंगे तो इसमें आपको यह चीज समझनी है जो मैंने गलत तरीके से interpret करते हैं आप यह previous वीडियो में बता दिया था तो इस वीडियो में उससो clear करती हूँ और यह बताया गया कि from above it is apparent that the only aspect for obtaining teaching experience is that the experience certificate has to be countersigned इन्होंने ये कहा है कि आपका जो teaching experience है उसके लिए सिर्फ आपको एक aspect देखना है सिर्फ आपको एक पहलू देखना है कि जो क्या है कि आपका वो counter sign हो यानि कि वो सत्यापित हो आपके DEO की तरफ से या फिर DEO की तरफ से इसमें कहीं पर भी यह आपका mention नहीं है कि आपके अगर government है तो ही या फिर आपका private है तो ही या फिर private वालों को हम नहीं लेंगे ये कहीं पर भी mention नहीं है तो इसमें आपको जो मैं बताने की कोशिश कर रही हूं वो यह बताने की कोशिश कर रही हूं कि जो भी private school से experience रखने वाले उदास ना हो आप भी यहाँ पर जो है यहाँ पर लख लिखी है कि it does not therefore in any manner bar the teacher who are teaching it यह जो line है यह मैंने हलकी से आपके लिए गलत पढ़ दी थी इस line में आपको यह कहा गया है कि इस से हमें यह पता चलता है कि यहाँ पर private school में पढ़ाने वाले teacher को bar नहीं किया गया है ठीक है सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना बस यह चीज़ आपको कही गई है तो इससे यह पता चलता है keeping in view there too the lit petition is found to be wholly misconceived यानि कि इस petition को एक तरीके से misconceived करते हुए यहाँ पर लाया गया और इसको यहाँ पर dismiss किया जाता है कहने का मतलब यह है कि court ने यह कहा है court ने basically यह कहा कि आप लोग जो है यह जो पूरा petition लेकर के आये हो यह premature stage है अगर इसको हम तब सुनेंगे जब आपका अगर मानलो आप private school से experience रखते हो और अगर आपको numbering नहीं मिलता है जब आपका result आ जाता है तो फिर हम इस case को सुनेंगे अभी जो है आप पहले से ही यहाँ पर आ गए हो इसलिए हम इस को dismiss करते है हलंकि इसका जो main case है वो आपका 6 March को सुना ही जाएगा तो उमीद है कि उसमें आपका clear हो जाएगा यह उससे अलग है तो इसमें जो यह जो आपका viral हो रहा है यह जो आपका जो एक तरीके से order viral हो रहा है इसके अंदर आपको यही बताया गया है कि आप चाहे private से हो आप चाहे government से हो बस आपका जो certificate है वो आपका sign हो counter sign हो किसके दुआरा district education officer के दुआरा आपका counter sign होना चाहे भले आपका government है भले आपका private है ठीक है इतनी सी चीज है इसमें जो आपको समझ लेनी है तो यह था इस वीडियो में जो मैंने आपको गलत तरीके से हलका सा modify करते हुए पहले बत आपको समझ में आ जाए ठीक है तो यह आपको ध्यान में रखना है कि यह जो petition है इसको इसलिए ही यहाँ पर dismiss किया गया है कि court ने कहा है कि आप वेट कर लो अभी आप पहले ही आगे हो हमारे पास अगर आपको नहीं मिलता है फिर बाद में हम इस चीज पर फरतर जो है चले ठीक है तो यह है इस पूरी वीडियो में उम्मीद करूं कि आपको समझ में आया होगा और इस वीडियो में इतना ही है सभी लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को मिलती नेक्स वीडियो में थैंक्यो थैंक्स वाचिंग में